नमस्कार और स्वागत है आपका मेरे इस नए वीडियो में। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा। आज की इस वीडियो में बात करेंगे EPFO social security assistant और स्टेनोग्राफर के exam date के बारे में और एडमिट कार्ड कब तक रिलीज़ कर दिया जाएगा और मोड ऑफ एग्जाम के बारे में बात करेंगे। तो लास्ट तक बने रहें। तो इन सारी चीज़ों को समझने के लिए मैंने यहाँ पे ओपन किया हुआ है प्रीवियस ईयर का जो नोटिफिकेशन है 2019 में जो वैकेंसी आई थी सोशल सिक्योरिटी असिस्टेंट का, उसका मैंने यहाँ पे नोटिफिकेशन ओपन किया हुआ है। इसका रेफरेंस इसलिए दिया है क्योंकि उस टाइम भी पेपर जो है ऑनलाइन हुआ था और इस टाइम भी पेपर आपका ऑनलाइन ही होना है। तो लास्ट डेट जो फॉर्म अप्लाई करने का था 2019 में वो था 21 जुलाई और एडमिट कार्ड रिलीज़ करने का जो डेट था वो था 21 अगस्त से 1 सितंबर के बीच में, यानी कि फॉर्म फिल करने के लास्ट डेट से ठीक एक महीने बाद। लेकिन इन्होंने 18 दिन बाद ही इन्होंने एडमिट कार्ड रिलीज़ कर दिया। और इस बार अगर नोटिफिकेशन में देखें तो केवल आपको करेक्शन डेट देखने को मिलेगा, उसके बाद से कोई भी डेट मेंशन नहीं किया गया है, ना ही कॉल लेटर के लिए और ना ही फेज वन एग्जाम के लिए। लेकिन प्रीवियस वैकेंसी में आपको exam date पहले ही दे दिया गया था कि 31 अगस्त और 1 सितंबर को, यानी कि दो दिन आपका एग्जाम कंडक्ट होना है। इसके अकॉर्डिंग अगर बात करें तो 2023 की जो वैकेंसी आई हुई है, इसका जो एडमिट कार्ड रिलीज होगा वो मेरे अकॉर्डिंग 17 मई से 25 मई के बीच में आपका एडमिट कार्ड रिलीज कर दिया जाएगा इसका। और exam date की बात करें तो मई लास्ट वीक या जून फर्स्ट वीक में आपका एग्जाम कंडक्ट कर लिया जाएगा फेज वन का। और पेपर जो होगा, मोड ऑफ जो एग्जाम होगा वो आपका ऑनलाइन होगा। ये रहा आपका 2023 का नोटिफिकेशन, जिसमें आपको केवल फॉर्म फिल करने का लास्ट डेट और फॉर्म करेक्शन डेट आपको मेंशन किया गया था। बाकी इसमें कुछ भी मेंशन नहीं किया हुआ है, ना ही एडमिट कार्ड के लिए और ना ही फेज वन के एग्जाम के लिए। लेकिन 2019 में सारी चीज़ें पहले से क्लियर थी कि कब कब क्या क्या होने वाला है। शायद उसी चीज़ को फिर यहाँ पे भी फॉलो किया जाए, क्योंकि इस बार भी पेपर आपका ऑनलाइन ही होना है। प्लस माइनस दो या तीन दिन आप कर सकते हो, क्योंकि बहुत सारे एग्जाम कंडक्ट होने हैं अभी, तो हो सकता है कि थोड़ा डेट इधर उधर हो सकता है। लेकिन मेरे अकॉर्डिंग 17 से 25 मई के बीच में आपको एडमिट कार्ड रिलीज कर दिया जाएगा और मई लास्ट वीक या जून फर्स्ट वीक में आपका एग्जाम कंडक्ट करा लिया जाएगा। तो आप लोग वेल प्रिपेयर्ड रहें। मेरे तरफ से बेस्ट ऑफ लक। चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा। धन्यवाद।